आज हम एक ऐसे टॉपिक के बारे में जानेंगे जिसका जल स्थिर होता है और बहुत बड़े गड्ढे के रूप में भरा होता है। खारापन, मीठापन उसकी मुख्य विशेषता है। बनावट के आधार पर वह नेचुरल और आर्टिफिशियल रूप में होती है, जबकि जल की प्रकृति के आधार पर खारे व मीठे पानी के रूप में पाई जाती है। वहीं उत्पत्ति के आधार पर क्रेटर, गोखुर व लैगून या डेल्टा के रूप में पाई जाती है। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर कल्पना चौहान बात कर रही हूँ झीलों के बारे में और आज हम पढ़ेंगे भारत की झीलें। अब हम देखते हैं कि झीलों की विशेषता क्या होती है और झीलें कैसी होती हैं। झील जल का वह स्थिर भाग होता है जो चारों तरफ से स्थल खंडों से घिरा होता है। सामान्य रूप से जो झीलें होती हैं वो भूतल के एक बहुत बड़े गड्ढे के रूप में होती हैं और जिनमें जल भरा होता है। सामान्य रूप से झीलों का जो जल होता है वह स्थिर होता है और इनकी जो मुख्य विशेषता है वह है खारापन। लेकिन जो अनेक झीलें हैं वो मीठे पानी की भी पाई जाती हैं। अब हम देखते हैं कि झीलें कितने प्रकार की होती हैं। झीलें आपकी तीन प्रकार की होती हैं। एक है बनावट के आधार पर, दूसरी है जल की प्रकृति के आधार पर और तीसरी है उत्पत्ति के आधार पर। सबसे पहले हम देखते हैं कि बनावट के आधार पर जो झीलें हैं कितने प्रकार की होती हैं। तो बनावट के आधार पर आपकी दो प्रकार की होती हैं। नंबर एक है आपकी प्राकृतिक झीलें, जिन्हें नेचुरल झीलें कहते हैं, और नेचुरल झीलें ऐसी झीलें होती हैं जो कि नेचुरल रूप से पाई जाती हैं, जैसे आपकी डल झील है और नैनी झील है। और दूसरी है आपकी कृत्रिम यानी कि आर्टिफिशियल झील। आर्टिफिशियल झील ऐसी झील होती हैं जो कि बनाई जाती हैं, जैसे आपकी गोविंद सागर झील है जो भारत की सबसे बड़ी आर्टिफिशियल झील है। तो इस तरीके से हम देखते हैं नेचुरल और आर्टिफिशियल रूप से दो प्रकार की झीलें आपकी पाई जाती हैं। अब हम देखते हैं कि जल की प्रकृति के आधार पर झीलें कितने प्रकार की पाई जाती हैं। इसमें दो प्रकार की होती हैं। नंबर एक खारे पानी की झीलें और नंबर दो है मीठे पानी की झीलें। जैसे हम देखते हैं कि भारत में जो खारे पानी की जो सबसे बड़ी झील है वो आपकी सांभर झील है जो राजस्थान में पाई जाती है। जबकि मीठे पानी की जो सबसे बड़ी झील है वो वूलर झील है जो जम्मू कश्मीर में पाई जाती है। जबकि दुनिया की सबसे बड़ी मीठे पानी की जो झील है वो सुपीरियर झील है झील है जो कि आपकी अमेरिका में पाई जाती है।
अब हम देखते हैं कि उत्पत्ति के आधार पर झीलें कितने प्रकार की पाई जाती हैं। तो तीन प्रकार की पाई जाती हैं। नंबर एक क्रेटर झील, नंबर दो गोखुर झील और नंबर तीन है लैगून या आपकी डेल्टा झील। क्रेटर झील वो झील होती है जिसका निर्माण किसी ज्वालामुखी क्रिया के द्वारा होता है, जैसे आपकी महाराष्ट्र की है लोनार झील, जिसका निर्माण ज्वालामुखी क्रिया के द्वारा होता है। दूसरी है आपकी गोखुर झील, जिसका निर्माण किसी नदी के द्वारा होता है, जैसे कि आपकी वुलर झील है जिसका निर्माण झेलम नदी के, के किनारे हुआ है। तीसरी है आपकी लैगून या डेल्टा झील, जिसका निर्माण आपके समुद्र के किनारे होता है, जिसका एग्जाम्पल है आपकी कोलेरो झील आंध्र प्रदेश की। अब हम देखते हैं कि क्रेटर झील कैसे बनती है। क्रेटर झील का निर्माण ज्वालामुखी क्रिया के द्वारा बने एक गड्ढे के फलस्वरूप होता है, जिसमें जल आकर भर जाता है। तो इस प्रकार के गड्ढे को हम क्रेटर झील कहते हैं, जिसका जो सबसे बड़ा एग्जाम्पल है भारत में वो है आपका लोनार झील, जो कि आपकी महाराष्ट्र में पाई जाती है, और आपकी ये दूसरी पुष्कर झील जो आपकी राजस्थान में पाई जाती है। ज्वालामुखी क्रिया के द्वारा पृथ्वी के अंदर और बाहर विभिन्न प्रकार की आकृतियों का निर्माण होता है। जैसे आप इस चित्र में देख रहे हैं कि जो ज्वालामुखी फटता है तो उसके मैग्मा जमने से विभिन्न प्रकार की आकृतियां बनी हुई हैं। जैसे जमीन के अंदर सबसे नीचे है बैथोलिथ, फिर आपका है सील, लोपोलिथ, फैकोलिथ, लैकोलिथ, सिल, डाइक। और जब आप ऊपर देख रहे हैं जो आपकी अर्थ है, अर्थ की सबसे ऊपर वाली लेयर है जिसे आप क्रस्ट कहते हैं, तो उसके ऊपर एक विभिन्न प्रकार की आकृति बन रही है जिसे आप पठार कहते हैं, जो कि चपटा होता है। और उसके जहां ज्वालामुखी फट रहा है तो उसके मुहाने पर एक विभिन्न प्रकार के गड्ढे का निर्माण हो रहा है, जिस गड्ढे को हम क्या कहते हैं, क्रेटर कहते हैं। आप इस चित्र में भी देख रहे हैं कि जैसे ज्वालामुखी फटा है तो ज्वालामुखी फटने से इसके ऊपर एक गड्ढा बन जाता है जिसे आप क्या कहते हैं, क्रेटर कहते हैं। तो इस प्रकार के जिस गड्ढे का निर्माण होता है, जब उस गड्ढे में पानी आकर भर भर जाता है तो उसे हम क्या कहते हैं, क्रेटर झील कहते हैं। ये आप क्रेटर झील का एक गड्ढा देख रहे हैं जिसमें जल आकर भर जाता है, जो कि एक क्रेटर झील का उदाहरण है। ये आप महाराष्ट्र की लोनार झील देख रहे हैं, जो भारत में ज्वालामुखी क्रिया के द्वारा बनी हुई क्रेटर झील है। तो ये आपने देखा इस गड्ढे में पानी आकर भर गया है, जिसे हमने क्रेटर झील के रूप में जानते हैं।
अब हम देखते हैं कि गोखुर झील का निर्माण कैसे होता है। जब नदी पहाड़ों से बहते हुए मैदानी क्षेत्रों में आती है तो वो मैदानी क्षेत्रों में बल खाते हुए कभी राइट हैंड साइड और कभी लेफ्ट हैंड साइड बहती है, तो इससे एक विसर्प का निर्माण होता है और इस विसर्प का जो आकार होता है वो एक्स आकार का होता है। जब नदी अपने विसर्प को त्याग कर सीधा रास्ता पकड़ लेती है तो नदी का जो अपशिष्ट भाग है, अपशिष्ट का मतलब होता है बचा हुआ भाग है, उसको हम गोखुर झील के रूप में जानते हैं। और उत्तर भारत की जो मैदानी झीलें हैं वो आपकी गोखुर झील का ही एग्जाम्पल है। प्लस जो आपकी वुलर झील है, जो भारत की सबसे बड़ी fresh water lake of India कहा जाता है, जो जम्मू कश्मीर में पाई जाती है, उसका निर्माण झेलम नदी के कारण हुआ है। तो इस तरीके से हम देखते हैं इस प्रकार गोखुर झील का निर्माण होता है। आप इस चित्र में देख रहे हैं कि जब नदी पहाड़ों से आकर मैदान में बहती है तो कैसे लहराते हुए चल रही है, कभी राइट हैंड साइड और कभी लेफ्ट हैंड साइड। तो इस प्रकार की जो ये एक्स आकार की आकृति बन रही है, तो ये जब आगे चलकर नदी सीधे चलने लगती है तो इस आकृति में को जो हम कहते हैं उसे हम गोखुर झील कहते हैं। इसलिए हम कहा जाता है कि गोखुर झील का जो निर्माण होता है वो आपका किसके किनारे होता है, नदी के किनारे होता है। अब हम एक ऐसी झील के बारे में बात करेंगे जिसकी अपनी एक खास विशेषता है, जिसका निर्माण समुद्र या महासागर के किनारे होता है और जो सागर या महासागर से स्थलीय पट्टी या अवरोध के द्वारा जो स्थल भाग अलग हो जाता है और जिसमें पानी आकर भर जाता है, उस स्थान को हम लैगून झील कहते हैं। इसका निर्माण अधिकांशतः अपतट रोधी का रोध, प्रवाल भित्ति या प्रवाल वलय द्वारा अपतटीय जल को मुख्य सागर से पृथक करने के कारण होता है, इसलिए इसको हम लैगून झील के नाम से जानते हैं। लैगून का निर्माण किसी खाड़ी या लघु निवेशिका के सम्मुख पंख, रेत, बजरी आदि के निक्षेप से जब किसी रोधिका या रोध का निर्माण होता है तो सागर और सागर तट और रोधिका या रोध के मध्य उथला सागरीय जल बंद हो जाता है, जिससे लैगून का निर्माण होता है। और भारत में इसका सबसे बड़ा उदाहरण है ओडिशा में चिल्का झील, जिसका निर्माण महानदी के अवसादों के कारण उड़ीसा में हुआ है। अब हम झीलों के बारे में कुछ महत्वपूर्ण और रोचक तथ्य देखते हैं। जैसे भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की जो झील है वो वुलर झील है, जो जम्मू कश्मीर में पाई जाती है। वहीं भारत की जो सबसे बड़ी नमकीन झील है वो सांभर झील है, जो राजस्थान में पाई जाती है।
और भारत की जो सबसे बड़ी लैंगून झील है वो चिल्का झील है जो ओडिशा में पाई जाती है, जिसे हमने अभी देखा है, जिसका निर्माण ओडिशा तट पर महानदी के कारण हुआ है। वहीं भारत की जो सबसे बड़ी आर्द्र भूमि की जो झील है, जिसे पश जल भूमि के नाम से भी जाना जाता है, वो अष्टामुडी झील है जो केरल में पाई जाती है। और भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम या आर्टिफिशियल जो झील है वो आपकी गोविंद सागर झील है, ठीक है, और ये आपकी यूपी और एमपी की सीमा पर पाई जाती है। वहीं भारत की जो सब पूर्वोत्तर भारत की जो सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है वो आपकी लोकटक झील है, जो कि कहाँ पाई जाती है? मणिपुर में पाई जाती है। इस चित्र के माध्यम से भारत की सारी झीलें एक साथ दर्शाई गई हैं, जैसे कि आप हर एक राज्य की झीलों को आसानी से याद कर सकें। तो आप चित्र के माध्यम से आसानी से भारत की सभी झीलों को याद कर सकते हैं, जिसमें ये भी दर्शाया गया है कि भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है, नमकीन झील कौन सी है, पूर्वोत्तर भारत की झील कौन सी है और राजस्थान की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है। तो इस तरीके से आप भारत की सारी झीलें एक मानचित्र में या मैप के अंदर आसानी से देख सकते हैं और याद कर सकते हैं। अब भारत की एक एक झील को हम विस्तार से देखते हैं। जैसे आपने देखा है कि तीन कॉलम दिए हुए हैं, एक में लिखा हुआ है भारत की झीलें, दूसरे में है राज्य और तीसरे में है विशेषता। सबसे पहले हम देखते हैं चिल्का झील, जो कि ओडिशा राज्य में है। यह भारत की सबसे बड़ी लैगून झील है और यह भारत की नहीं एशिया की भी सबसे बड़ी लैगून झील है, जो कि इरावदी डॉल्फिन के कारण बहुत ही आकर्षण क्षेत्र माना जाता है और टूरिस्ट पैलेस है। और ये ओडिशा झील जो है प्रवासी पक्षियों का बसेरा भी माना जाता है और यहाँ पर एक सौ पैंतीस प्रकार की प्रजातियाँ देखने को मिलती हैं। साथ ही ये जो आपका एक रामसर जगह है ईरान में, वहाँ पर आर्द्र भूमियों को प्रोटेक्ट करने के लिए एक सम्मेलन हुआ था, जिसमें सबसे पहले भारत की आर्द्र भूमि के रूप में चिल्का झील को शामिल किया गया था। तो इस तरीके से हम देखते हैं कि जो चिल्का झील है भारत की पहली आर्द्र भूमि भी घोषित किया गया था रामसर सम्मेलन के दौरान। दूसरी झील है आपकी वेम्बानाड झील, जो कि आपकी केरल में मिलती है और यह भारत की सबसे लंबी झील है, यानी कि लंबाई में देखी जाए तो सबसे बड़ी लंबी झील जो है आपकी वेम्बानाड झील है। और इसी झील पर नौकायान प्रतियोगिता आपकी होती है और ये झील आपने मैंने भी आपको बताया कि भारत की सबसे लंबी झील। अगली झील है आपकी पुलिकट झील, जो आपकी आंध्र प्रदेश व तमिलनाडु की सीमा पर है और इसी झील के किनारे सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र है। और अगली झील है आपकी कोल्लेरू झील, जो आपकी कहाँ मिलती है? आंध्र प्रदेश में मिलती है। और अगली झील है आपकी कोनार झील, जो महाराष्ट्र के बुल्दाना जिले में मिलती है और जो एक क्रेटर झील है जिसके बारे में मैंने विस्तार से पहले बता दिया है। आगे है आपकी सांभर झील, जो राजस्थान के नागौर व जयपुर अजमेर जिले में पाई जाती है और यह भारत की सबसे बड़ी नमकीन झील है और जिसे उन्नीस सौ नब्बे में रामसर में आर्द्र भूमि घोषित किया गया है। अगली झील है आपकी पुष्कर झील, यह राजस्थान के अजमेर में मिलती है। राजसमंद झील राजस्थान में मिलती है और इसे राजा जयसिंह ने सत्रहवीं शताब्दी में बनवाया था। और अगली झील है आपकी डिडवाना झील, ये भी राजस्थान में है। नक्की झील राजस्थान के अजमेर में माउंट आबू पहाड़ी के निकट है। अगली है पंचपदरा, यह राजस्थान के बाड़मेर जिले में है। देवर या जयसमंद झील जो है राजस्थान के उदयपुर में है। तो इस तरीके से सांभर से लेकर जयसमंद तक जो झीलें हैं ये सभी झीलें राजस्थान में पाई जाती हैं। अगली झील है नल सरोवर झील, जो गुजरात के अहमदाबाद में मिलती है और इसी झील के किनारे नल सरोवर पक्षी उद्यान केंद्र है। अगली झील है आपकी सुखना झील, जो चंडीगढ़ में मिलती है और यह एक आर्टिफिशियल झील है। वुलर झील आपकी जम्मू कश्मीर के बांदीपुर जिले में है और यह भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है और एशिया की भी सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है, जो जम्मू कश्मीर नदी के किनारे है और जो गोखुर झील का उदाहरण भारत में है। आगे है डल झील, जो श्रीनगर में है और यह अब झील अपनी खूबसूरती के लिए बहुत ही विख्यात है। रेणुका झील हिमाचल प्रदेश में है। पैंगोंग झील लद्दाख क्षेत्र में है और इस झील के किनारे डी आर डी ओ ने अपना रिसर्च सेंटर बनाया है, जो विश्व का सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित रिसर्च सेंटर है। और गोहना झील उत्तराखंड में है, नैनी झील नैनीताल में है, लोकटक झील मणिपुर में है और यह पूर्वोत्तर भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। और साथ ही यह भारत का, यहाँ पे भारत का राष्ट्रीय उद्यान केबुल लामजाओ है, जो एक तैरता हुआ नेशनल पार्क है, जिसके लिए ये बहुत ज़्यादा विख्यात है। प्लस ये पूर्वोत्तर भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। अगली है मानसरोवर झील, यह तिब्बत में है और सिंधु नदी, ब्रह्मपुत्र नदी इसी मानसरोवर झील के निकट है।
चेमा युंगडुंग ग्लेशियर वहां से निकलती हैं। आगे है आपकी राक्षस ताल या राकेश झील, ये भी तिब्बत में है और इस झील के किनारे से आपकी सतलज नदी निकलती है। इस तरीके से हम देखते हैं सभी भारत की झीलें हैं जिन्हें हमने पहले स्टेप बाय स्टेप जाना था और फिर हमने इन्हें विस्तार से जाना है, ठीक है। और झीलों से संबंधित अगर कोई भी आपको समस्या हो, कोई भी आती है तो उसको आप कमेंट बॉक्स में दीजिए।